तो आज की इस video में आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप लोग भी अपने mobile में कैसे ms word को download और install करके कैसे उसका यूज करते हैं, ठीक है। तो चलिए इस video को शुरू से अंत तक देखिएगा और मेरे video को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि मैं जो भी इस तरह का video डालूँ उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप लोगों को प्ले स्टोर ओपन कर लेना अपने mobile में। देखिए मैं प्ले स्टोर ओपन करके दिखा रहा हूँ। इस प्ले स्टोर में आप लोगों को टाइप करना है M S space W O R D, M S Word, ये टाइप करना है। तो ये देखिए ये वाला चीज़, ये वाला चीज़ है ना, आप लोगों को हो सकता है सर्च लिस्ट में आए या हो सकता है ऐसा भी आ जाए। क्योंकि मेरा ऐसा इसलिए आ रहा है क्योंकि हम बहुत बार इसको ओपन कर चुके हैं, इसलिए आ रहा हो। सकता है आप लोगों को सर्च लिस्ट में भी आए। तो सर्च लिस्ट में वहाँ पे टच करके टच कीजिएगा तो ये इस तरह आ जाएगा और यहाँ से फिर install पे आप लोग टच करके इसको install कर लेना, ठीक है। तो चलिए install पे टच करके मैं भी इसको install करता हूँ। तो install होने तक इसका वेट करते हैं। ये install पे टच करने से ये download होता है, फिर install होता है, ठीक है। देखिए download हो रहा है, तो वेट करते हैं download और install होने का इसका। ये देखिए install हो रहा है, तो install होने देते हैं इसे, वेट करते हैं install होने के बाद क्या होता है। ये देखिए install होने के बाद ऐसा स्क्रीन आएगा। यहाँ पे नीचे में ओपन लिखा हुआ है, तो इस ओपन पे भी टच करने से ये ओपन हो जाएगा, और नहीं तो डायरेक्ट mobile को होम स्क्रीन पे जाने से आप इस ऐप को भी हम लोग ओपन कर सकते हैं। चलिए मैं होम स्क्रीन पे ही दिखाता हूँ, वहाँ से आप लोगों को इसे ओपन करके। तो चलिए मैं होम स्क्रीन पर आता हूँ। देखिए मैं होम स्क्रीन पे आ गया हूँ। इस होम स्क्रीन पर आप लोगों को दिख रहा होगा, ये देखिए वर्ड है ना, तो इस पर टच करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा। देखिए टच करता हूँ मैं, ये देखिए ओपन होता है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर ये कुछ सेटिंग होता है, ये सेटिंग का वेट करना आप लोगों को भी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आप लोगों को ऐसा स्क्रीन मिलेगा, get things done on the go, ठीक है, साइन इन और साइन अप फॉर फ्री, ठीक है। तो आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे अब साइन अप करना है, ठीक है। तो अगर आप लोग बिना साइन अप किए हुए, ठीक है, बिना साइन अप किए हुए, यानी कि बिना email ID, phone number, Skype ID दिए हुए अगर आप लोग इसको चलाना चाहते हैं तो देखिए आप लोगों को क्या करना होगा। आप लोगों को देखिए यहाँ पे नीचे में दिख रहा होगा साइन इन, एक मिनट मैं इसे उठा थोड़ा सा ऊपर करता हूँ। तो देखिए आप लोगों को दिख रहा होगा यहाँ पे साइन इन लेटर है, ठीक है। तो साइन इन लेटर पे क्या करना है, हम लोगों को टच कर देना, अगर बिना हम लोग ईमेल आईडी फ़ोन नंबर दिए अगर यूज करना चाहते हैं तो। तो चलिए साइन इन लेटर पर टच किए। अब देखिए यहाँ पे फिर से साइन इन आया था और इस तरह का नेक्स्ट आया है, तो नेक्स्ट कर देना है। फिर यहाँ पे देखिए don't send optional data फिर है नीचे में ex accept and send optional data, तो आप लोगों को डोंट सेंड ऑप्शनल डाटा पे टच कर देना है, ठीक है। फिर क्लोज पे टच कर देना है, ठीक है। फिर अगर ये इस तरह का साइन इन वाला इंटरफेस आता है, स्क्रीन आता है, ठीक है, तो इसको छोड़ देना है, इस पर आप लोगों को कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो चलिए अब क्या करना है, अब आप लोगों को देखिए यहाँ पे दिख रहा है ऊपर में ये प्लस आइकन दिख रहा होगा, प्लस बटन दिख रहा होगा, है ना। तो इस पे हम लोग टच करेंगे तो एक नया फाइल, नया डॉक्यूमेंट यहाँ से ले सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे टच कीजिए, देखिए टच किए तो देखिए यहाँ ब्लैंक डॉक्यूमेंट लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पे देख रहे होंगे आप लोग, ये ब्लैंक डॉक्यूमेंट है और ये वेलकम टू वर्ड टूर है, ठीक है। तो इस <clears throat> हम लोग को क्या करना है, ब्लैंक डॉक्यूमेंट अगर लेना है तो ब्लैंक डॉक्यूमेंट पे टच कर देना है। और टेक नोट्स यानी कि ये सब बहुत सारा टेम्पलेट्स है, ठीक है। यहाँ पे दिया हुआ टेक नोट्स और भी नीचे है वो सारा टेम्पलेट है, ऑलरेडी इसमें डिजाइन किया हुआ, कुछ लिख करके, कुछ फोटो पिक्चर वगैरह दे करके, ठीक है। तो आप लोगों का जो यूज है उसके अकॉर्डिंग आप लोग कर सकते हैं। तो आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर आप लोगों को ब्लैंक डॉक्यूमेंट पे टच कर देना है। तो ब्लैंक डॉक्यूमेंट पे जैसे टच कीजिएगा, ठीक है, इसके बाद ऐसा आएगा। तो यहाँ पे गॉट इट पे आप लोगों को क्या कर देना, गॉट इट पे टच कर देना। गॉट इट पे टच कीजिएगा वो हट जाएगा और देखिए इस तरह के एक ब्लैंक पेज आप लोगों को सामने आ जाएगा। अब ब्लैंक पेज में देखिए एक कर्सर यहाँ पे ब्लिंक कर, देखिए ये छोटा सा कर्सर यहाँ पे ब्लिंक करता है, ठीक है, ठीक ना। तो अब देखिए यहाँ पे अगर कुछ लिखना है तो हम लोग कैसे कैसे लिखेंगे, तो यहाँ पे टच करेंगे, ठीक है, तो कीबोर्ड आ गया। अगर एक बार टच करें इस कीबोर्ड नहीं आता तो दो बार टच करेंगे, देखिए कीबोर्ड आ गया। अब हम लोग यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है, लिख लिए कुछ भी, ठीक है। चलिए मैं पूरा सेंटेंस लिख करके दिखाता हूँ आप लोगों को। मैं लिख करके दिखाता हूँ I am चंदन कुमार, ठीक है, फुल स्टॉप दे देता हूँ। अब देखिए ये जो लिखा हुआ है, अगर इसका कलर आप लोग चेंज करना चाहते हैं, ठीक है, तो कैसे करते हैं हम लोग। तो इस सेंटेंस को सेलेक्ट करने के लिए इस सेंटेंस के फर्स्ट लेटर के आगे, ठीक ना, जैसे फर्स्ट लेटर के आगे रखते हैं कर्सर पर, वहाँ पे थोड़ा देर प्रेस करके रखते हैं हम लोग उंगली से। तो ये देखिए इस तरह का जब आ जाएगा तो इसको क्या कर लेना, खींच करके पूरा सेंटेंस को सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। या फिर देखिए यहाँ पे सेलेक्ट ऑल है, सेलेक्ट ऑल पे भी टच करेंगे तो ये सेलेक्ट ऑल हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग यहाँ से इसे इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। अब सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए इसका कलर कैसे चेंज करेंगे, तो जैसे आप लोग स्क्रीन पे यहाँ देख पा रहे होंगे, एक मिनट, ये देखिए स्क्रीन पे आप लोग देख पा रहे हैं, यहाँ पर ए है, ए के नीचे रेड कलर दिया हुआ है, दिख रहा है आप लोगों को, है ना। तो ये जो यहाँ पर नीचे में देखिए, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देखिए, ये देखिए ए के नीचे रेड कलर है, ठीक है। तो इसी से हम लोग अपने फ़ॉन्ट के कलर को चेंज कर सकते हैं, जो लिखे हैं उसके कलर को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं कलर को चेंज करके दिखाता हूँ। इस पर मैं टच करता हूँ तो देखिए बहुत सारा कलर आ गया। फिर इसको ऊपर स्क्रॉल करेंगे तो स्टैंडर्ड कलर है, ऊपर में थीम कलर्स वगैरह था, ये नीचे में स्टैंडर्ड कलर है और इसके नीचे ऑटोमेटिक ब्लैक है और उसके नीचे मोर कलर्स है। यहाँ से हम लोग और अपना कलर ले सकते हैं, बना सकते हैं, जैसे कि मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, ठीक है। चलिए ये फीचर इसमें नहीं है, ये माइक्रोसॉफ्ट 365 फीचर में है, ये सपोर्ट करेगा, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ से कोई कलर चूज कर लेता हूँ, ग्रीन कर लेता हूँ। देखिए मैंने जो टाइप किया था वो ग्रीन कलर में हो गया ना, ठीक है। तो देखिए मैंने लिखा था I am Chandan Kumar, तो ये क्या हो गया, कलर इसका मैंने चेंज कर दिया, ठीक है। तो इस तरह हम लोग कलर चेंज कर सकते हैं। और अगर अपने फ़ॉन्ट का स्टाइल हम लोग चेंज करना चाहते हैं तो कैसे चेंज करेंगे, तो यहाँ पर देखिए आप लोगों को नीचे में यहाँ पर एक मिनट में इसे थोड़ा साइड कर देता हूँ। देखिए यहाँ पर ये जो छोटा सा एरो दिख रहा है जिसका आ, क्या है, मुंह जो है, दैट मीन्स फेस जो है इसका ऊपर की तरफ, अप की तरफ है ना। तो इस एरो पे क्या करना है, हम लोगों को टच करना है। जैसे इस चेंज कर सकते हैं, तो जैसे आप लोगों को मैं दिखाता हूँ कहाँ से चेंज कर सकते हैं। देखिए अभी बाय डिफ़ॉल्ट ये कैलिब कैलिब्री लिखा हुआ है, ठीक है। यहीं पे हम लोगों को टच करना है। जैसे मैं आप लोगों को टच करके दिखाता हूँ और ये एक लिस्ट खुल जाएगा। यहाँ पे इस लिस्ट में देखिए बहुत सारा फ़ॉन्ट का टाइप दिया होता है, आप जिस फ़ॉन्ट पर टच कीजिएगा उस तरह का ये लिखा जाएगा, ठीक है। तो चलिए आप लोगों को कर्सिव थोड़ा ज़्यादा पसंद है तो मैं कर्सिव यहाँ से करके आप लोगों को दिखाता हूँ, ठीक है। चलिए देखिए मैं टच करता हूँ और ये देखिए आप लोग जैसा कि देख पा रहे होंगे ये कर्सिव हो गया है। मैं जूम करके आप लोगों को दिखाता हूँ, ठीक है। पेज को मैं जूम करता हूँ, देखिए दिख रहा है आप लोगों को, है ना। ये है, तो ये इस टाइप से हो गया है ना। पहले दूसरा टाइप से था ये। तो हम लोग अपने राइटिंग के स्टाइल को यहाँ से चेंज कर सकते हैं, दैट मीन्स फ़ॉन्ट के स्टाइल को चेंज कर सकते हैं। अब फ़ॉन्ट के साइज को हम लोग घटा बढ़ा सकते हैं यहाँ से। तो पहले मैं इसे जूम आउट कर लेता हूँ, हंड्रेड परसेंट पर लेते आता हूँ, ठीक है। चलिए अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि आप लोग यहाँ से अपने फ़ॉन्ट के साइज को कैसे चेंज करते हैं। तो जिसका साइज चेंज करना है उसको पहले हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं। तो वापस क्या करना है हम लोगों को, उस सेंटेंस के आगे है ना टच करके रखना है और ये जैसे आ जाएगा यहाँ से हम लोग ड्रैग करके इसको खींच करके इसको सेलेक्ट कर लेंगे, और नहीं तो सेलेक्ट ऑल पे भी टच करके हम लोग सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। अब देखिए सेलेक्ट हो जाने के बाद यहाँ पे देखिए जहाँ पे 11 लिखा हुआ दिख रहा होगा आप लोगों को, यहाँ पे 11, यहीं से फ़ॉन्ट के साइज को हम लोग घटा बढ़ा सकते हैं। जैसे टच करते हैं देखिए सबसे मिनिमम साइज हम लोग यहाँ से 8 ले सकते हैं, सबसे मैक्सिमम साइज हम लोग यहाँ से 72 ले सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं आप लोगों को 72 तो बहुत बड़ा हो जाएगा, 48 लेके दिखाता हूँ। देखिए 48 देखिए बड़ा हो गया ना, ये जैसे दिख रहा होगा आप लोगों को, ठीक है। देखिए हो गया ना ये बड़ा। तो यहाँ से हम लोग अपने फ़ॉन्ट के साइज को भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। चलिए तो और भी तो चलिए और भी बहुत कुछ हम लोग इसमें कर सकते हैं। तो कुछ अभी और मैं बेसिक बता देता हूँ, बाकी बाद और भी इसका डिटेल video मैं आ, इसके अगला अगले सीक्वेंस में अगले video में मैं डालूँगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे जैसे बोल्ड लिखा हुआ, इटैलिक लिखा हुआ, अंडरलाइन लिखा हुआ, स्ट्राइक थ्रू लिखा हुआ है। तो ये सबसे बोल्ड पे टच कीजिएगा जिसको सेलेक्ट किए हुए हैं, ठीक है। मान लीजिए इसको सेलेक्ट किए हुए हैं, फिर से इसके साइज को हम छोटा कर लेते हैं। अगर साइज को छोटा करना है तो वापस आपको सेलेक्ट करना है, सेलेक्ट ऑल पे हम टच करके सेलेक्ट ऑल कर लिए इसको। और साइज को छोटा करने के लिए वापस यहाँ से आते हैं, फ़ॉन्ट के साइज को हम 12 ले लेते हैं, ठीक है। अब क्या करना है, मुझे बोल्ड करना है। चलिए ये थोड़ा ज़्यादा छोटा हो गया, आप लोग को शायद नहीं दिख रहा होगा मोबाइल स्क्रीन पे, तो मैं 18 कर लेता हूँ। अब देखिए यहाँ से बोल्ड करना है तो बोल्ड पे आप लोगों को टच कर देना। देखिए बोल्ड हो गया ये। इटैलिक करना है, ये पहले से इटैलिक है, थोड़ा और इटैलिक हो जाएगा। और अगर अंडरलाइन करना है, जो आप लिखे हैं उसमें पूरा एक अंडरलाइन आना चाहिए, तो ये अंडरलाइन पर टच कीजिए, देखिए अंडरलाइन हो गया। अगर स्ट्राइक थ्रू जो आप लिखे हैं उसमें एक स्ट्राइक थ्रू करना चाहते हैं, ठीक है, ये जनरली तब यूज किया जाता है जब मान लीजिए आप किसी का कुछ चेक कर रहे हैं और उसमें कुछ मिस्टेक है तो आप उसको स्ट्राइक थ्रू कर सकते हैं, उसको काट सकते हैं। जैसे कि देखिए इसके ऊपर एक स्ट्राइक थ्रू आ गया, देखिए है ना, मैं जूम करके दिखा रहा हूँ आप लोगों को। देखिए मैं जूम करता हूँ एक मिनट, देखिए है ना, ये जूम करके मैं दिखा रहा हूँ आप लोगों को। देखिए इस तरह सा, इस तरह का हो जाएगा। तो ये तो था इस video में मैंने आप लोगों को बेसिक चीज़ें चीज़ों के बारे में बताया। इसका और डिटेल मैं और भी video में डालता जाऊंगा, ठीक है। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दिए ताकि मैं जो भी इसका डिटेल video डालूँ उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। तो thank you for watching my video.